Hello friends, welcome to Ravi Study IQ GK. आज मैं आपके लिए national sports award 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आई हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं और फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। First question is, national sports awards are given every year by whom? Right answer is option C, president. तो फ्रेंड्स जो national sports awards हैं ये हर साल भारत के राष्ट्रपति के द्वारा दिए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Next question is, what is the highest sporting honour of Republic of India? Right answer is option A, Rajiv Gandhi Khel Ratna award. तो फ्रेंड्स जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है ये रिपब्लिक ऑफ इंडिया का हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है। Next question is, Rohit Sharma became which Indian cricketer to receive prestigious Rajiv Gandhi Khel Ratna Award in 2020? Right answer is option D, fourth. तो फ्रेंड्स जो रोहित शर्मा है ये चौथे भारतीय क्रिकेटर बने हैं जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम्स के लिए। Next question is, who is the present sports minister of India? Right answer is option B, Kiren Rijiju. तो फ्रेंड्स जो किरण रिजिजू हैं ये इंडिया के स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं। Question is, when is national sports day celebrated? Right answer is option C, 29 August. तो फ्रेंड्स 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में हर साल मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Our next question is, national sports day is celebrated in remembrance of which sports personality? Right answer is option D, Major Dhyanchand. तो फ्रेंड्स मेजर ध्यानचंद की याद में हर साल 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है। और फ्रेंड्स आपको ये भी पता होना चाहिए कि मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। Next question is, how many sports persons have been honoured by Rajiv Gandhi Khel Ratna award in 2020? Right answer is option B, 5. तो फ्रेंड्स 2020 में 5 खेल स्पोर्ट्स पर्सन्स को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में बात हुई है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड की, तो हम इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन डिस्कस कर लेते हैं। Rajiv Gandhi Khel Ratna award is the highest sporting honour of Republic of India. Friends जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है ये हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है रिपब्लिक ऑफ इंडिया का। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। It is awarded annually by Ministry of Youth Affairs and Sports. और फ्रेंड्स राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड हर वर्ष Ministry of Youth Affairs and Sports के द्वारा दिया जाता है। Next point is, this honour is given for sports persons spectacular and most outstanding performance in the field of sports over a period of 4 years at international level.
फ्रेंड्स, इस अवार्ड को उन स्पोर्ट्स पर्सन्स को हर वर्ष दिया जाता है जिन्होंने चार सालों की समय सीमा में अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर बेहतरीन प्रदर्शन किया होता है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। The award is named after Rajiv Gandhi, the former Prime Minister of India. Friends, Rajiv Gandhi Khel Ratna award का नाम भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जी के नाम पे रखा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, the first recipient of award was chess grandmaster Viswanathan Anand, who was honoured for the performance in year 1991 and 1992. और फ्रेंड्स, राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित होने वाले पहले sports person chess grandmaster Viswanathan Anand हैं। फ्रेंड्स, अब मैं आपको उन स्पोर्ट्स पर्सन्स के नाम बता देती हूँ जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। तो फ्रेंड्स, पांच नाम हैं। फर्स्ट नंबर पे है रोहित शर्मा, ये क्रिकेट से बिलोंग करते हैं। मनिका बत्रा, ये टेबल टेनिस से बिलोंग करती हैं। थर्ड नंबर पे है मरियप्पन थंगावेलू, ये पैरा एथलीट हाई जंपर हैं। फोर्थ नंबर पे है विनेश फोगाट, ये विमेंस रेसलिंग से बिलोंग करती हैं। और लास्ट नाम है रानी रामपाल, फ्रेंड्स ये विमेंस हॉकी से बिलोंग करती हैं। फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए कि रोहित शर्मा चौथे क्रिकेटर बने हैं जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और फ्रेंड्स, रोहित शर्मा से पहले जिन क्रिकेटर्स को ये अवार्ड मिला है उनके नाम हैं Sachin Tendulkar, Mahendra Singh Dhoni and Virat Kohli. Important question रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Next question is, how many sports persons have been honoured with Arjuna award in 2020? Right answer is option C 27। तो फ्रेंड्स, टोटल 27 स्पोर्ट्स पर्सन्स को अर्जुन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में बात अर्जुन अवार्ड्स की हुई है तो मैं आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देती हूँ। Friends, the Arjuna awards are given by Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India to recognise the outstanding achievements in sports. Friends, जो अर्जुन अवार्ड हैं ये Ministry of Youth Affairs and Sports के द्वारा दिए जाते हैं स्पोर्ट्स की फील्ड में आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए। Next point is, the Arjuna awards are started in 1961। और फ्रेंड्स, अर्जुन अवार्ड्स देने की शुरुआत 1961 में हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, अब मैं आपको उन लोगों के नाम बता देती हूँ जिन्हें अर्जुन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पे है अतानु दास, ये आर्चरी स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं। सेकंड है दुती चंद, ये एथलेटिक्स से रिलेटेड हैं। थर्ड है सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, ये बैडमिंटन से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी, ये बैडमिंटन से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट इज विशेष भृगुवंशी, ये बास्केटबॉल से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट इज सूबेदार मनीष कौशिक, ये बॉक्सिंग से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट इज लवलीना बोरगोहेन, ये भी बॉक्सिंग से रिलेटेड हैं।
नेक्स्ट इज ईशांत शर्मा, ये क्रिकेट से रिलेटेड हैं। दीप्ति शर्मा, ये भी क्रिकेट से रिलेटेड हैं। सावंत अजय अनंत इक्वेस्टेरियन से रिलेटेड हैं। संदेश झिंगन फुटबॉल से रिलेटेड हैं। अदिति अशोक गोल्फ से रिलेटेड हैं। Next is Akashdeep Singh hockey से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट इज दीपिका हॉकी से रिलेटेड हैं। दीपक कबड्डी से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट is काले सारिका सुधाकर खो खो गेम से रिलेटेड हैं। Next is Dattu Baban Bhokanal rowing से रिलेटेड हैं। Next is Manu Bhaker shooting से रिलेटेड हैं। Next is Saurabh Chaudhary shooting से रिलेटेड हैं। मधुरिका सुहास पतकार टेबल टेनिस से रिलेटेड हैं। दिविज शरण टेनिस खेल से रिलेटेड हैं। शिवा केशवन विंटर स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं। दिव्या काकरान रेसलिंग से रिलेटेड हैं। राहुल अवारे रेसलिंग से ही रिलेटेड हैं। सुयश नारायण जादव पैरा स्विमिंग से रिलेटेड हैं। संदीप पैरा एथलेटिक्स से रिलेटेड हैं। और फ्रेंड्स लास्ट है मनीष नरवाल, ये पैरा शूटिंग से रिलेटेड हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Next question is how many coaches have been honoured with Dronacharya award 2020 in lifetime category? Right answer is option B 8। तो फ्रेंड्स द्रोणाचार्य अवार्ड 2020 में लाइफ टाइम कैटेगरी में 8 कोचेस को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Our next question is how many coaches have been honoured with Dronacharya award 2020 in regular category? Right answer is option D 5। तो फ्रेंड्स टोटल 5 कोचेस को द्रोणाचार्य अवार्ड 2020 इन रेगुलर कैटेगरी से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में बात द्रोणाचार्य अवार्ड की हुई है, तो Dronacharya award is sports coaching honour of Republic of India. Dronacharya award Republic of India का स्पोर्ट्स कोचिंग ऑनर है। Next point is the award is named after Drona, often referred as Dronacharya और Guru Drona, a character from Sanskrit epic Mahabharata of ancient times. Friends Dronacharya award का द्रोणाचार्य अवार्ड का नाम गुरु द्रोणा के नाम पे रखा गया है, जिन्हें कि संस्कृत एपिक महाभारता से लिया गया है। Next point is Dronacharya award was instituted in 1985। Friends Dronacharya award की शुरुआत 1985 में हुई थी। फ्रेंड्स अब मैं आपको उन लोगों के नाम बता देती हूँ, उन कोचेस के नाम जिन्हें कि द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो फ्रेंड्स लाइफ टाइम कैटेगरी में मैंने आपको बताया कि 8 लोगों को सम्मानित किया गया है। ये 8 नाम हैं। धर्मेंद्र तिवारी जो कि आर्चरी से रिलेटेड हैं, सेकंड नंबर पे हैं पुरुषोत्तम राय एथलेटिक्स से संबंधित हैं, थर्ड नंबर पे हैं शिव सिंह बॉक्सिंग से रिलेटेड हैं, fourth is Romesh Pathania hockey से रिलेटेड हैं, next is Krishan Kumar Hooda kabaddi से रिलेटेड हैं, Vijay Balchandra Munishwar para power lifting से रिलेटेड हैं, next is Naresh Kumar tennis से रिलेटेड हैं and last is Om Prakash Dahiya wrestling से रिलेटेड हैं।
फ्रेंड्स, रेगुलर कैटेगरी में पांच कोचेस को सम्मानित किया गया है। ये पांच नाम है जूड फेलिक्स सेबेस्टियन हॉकी से रिलेटेड हैं, योगेश मालविया मलखंब से रिलेटेड हैं, जसपाल राणा शूटिंग से रिलेटेड हैं, कुलदीप कुमार हांडू वुशु गेम से रिलेटेड हैं एंड लास्ट है गौरव खन्ना जो कि पैरा बैडमिंटन से रिलेटेड हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Next question is, how many universities have been honoured with Maulana Abul Kalam Azad Trophy 2020? Right answer is option B 1. तो फ्रेंड्स, सिर्फ एक विश्वविद्यालय को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में बात हुई है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की। अब हम इसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। First point is, Maulana Abul Kalam Azad Trophy was instituted in 1956-57 by the Ministry of Education. Friends, Maulana Abul Kalam Azad Trophy की शुरुआत 1956-57 में हुई थी by the Ministry of Education. Next point is, this trophy is awarded by the President of India each year to a university which has all-round best performance in sports at inter-university, national and international competitions. Friends, Maulana Abul Kalam Azad Trophy Bharat के राष्ट्रपति के द्वारा ऐसे विश्वविद्यालय को दी जाती है जिसकी बेस्ट परफॉर्मेंस रहती है स्पोर्ट्स में inter university, national and international competitions में। Next question is, Panjab University has won Maulana Abul Kalam Azad Trophy for best sports performance in 2020. Next point is, Panjab University became winner in Khelo India Games 2020 organized in Odisha state. Friends, Punjab University Odisha state में ऑर्गेनाइज हुई खेलो इंडिया गेम्स 2020 में विजेता रही थी। फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Our last question is, how many sports persons have been honoured with Major Dhyan Chand Award in 2020? Right answer is option C 15. तो फ्रेंड्स, मेजर ध्यानचंद अवार्ड 2020 से कुल 15 खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में बात हुई है मेजर ध्यानचंद अवार्ड की, तो हम इस अवार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। Our first point is, Major Dhyan Chand Award is the lifetime achievement sporting honour of the Republic of India. Friends, जो मेजर ध्यानचंद अवार्ड है ये रिपब्लिक ऑफ इंडिया का life time achievement sporting honour है। Next point is, Major Dhyan Chand Award was instituted in 2002. Friends, Major Dhyan Chand Award की शुरुआत सन 2002 में हुई थी। फ्रेंड्स, अब मैं आपको उन रेसिपेंट्स के नाम बता देती हूँ जिन्हें मेजर ध्यानचंद अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। First name is Kuldeep Singh Bhullar, ये एथलेटिक्स से रिलेटेड हैं। Second is Jincy Phillips, athletics से रिलेटेड हैं। Next is Pradeep Shrikrishna Gandhe, badminton से रिलेटेड हैं। Next is Trupti Murgunde, badminton से रिलेटेड हैं। एन उषा बॉक्सिंग से संबंधित है। Next is Lakha Singh, boxing से रिलेटेड हैं। Next is Sukhwinder Singh Sandhu, football से रिलेटेड हैं।
Next is Ajit Singh hockey से रिलेटेड हैं। Next is Manpreet Singh kabaddi से रिलेटेड हैं। Next is J Ranjeet Kumar para athletics से रिलेटेड हैं। Next is Satya Prakash Tiwari para badminton से रिलेटेड हैं। मंजीत सिंह रोइंग से रिलेटेड हैं। लेट सचिन नाग स्विमिंग से रिलेटेड हैं। Next is Nandan B Pal tennis से रिलेटेड हैं और last is Netarpal Hooda wrestling से रिलेटेड हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, मैंने आपको इस वीडियो में national sports awards 2020 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 12 क्वेश्चंस करवाए हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.